हेलो welcome, मैं हूं तौसीफ और आप देख रहे हैं billi4you। आज की इस वीडियो में मैं आपको android की data recovery software के बारे में बताऊंगा, जिसकी हेल्प से आप जो है डिलीट हुए सभी files को recover कर सकते हैं, चाहे वीडियो हो, ऑडियो हो, या फिर फोटोज हो, डॉक्यूमेंट्स हो, या फिर कॉल की इंफॉर्मेशन हो, व्हाट्सएप कन्वर्सेशन हो, या फिर कॉन्टैक्ट मैसेज, कुछ भी हो, आप सभी को recover कर सकते हैं। मैं आपको जिस सॉफ्टवेयर के बारे में बताऊंगा उससे आप जो है recover के अलावा और भी बहुत कुछ कर सकते हैं, जैसे कि लॉक स्क्रीन रिमूव कर सकते हैं। अगर आपका फोन जो है वो लॉक हो गया है, चाहे वो पैटर्न लॉक हो या फिर पिन हो या फिर पासवर्ड हो, कुछ भी हो, आप उसे रिमूव कर सकते हैं। उसके साथ ही रूट कर सकते हैं। अगर आपका फोन जो है वो टूट गया हो, काम नहीं कर रहा हो, टच वगैरह काम नहीं कर रहा हो, उसमें से भी जो है आप डेटा वगैरह को recover कर सकते हैं। उसके साथ ही सिम अनलॉक कर सकते हैं। उसके बाद जो है आप जो है you know mirror वगैरह करना हो तो वो सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है आई स्काई सॉफ्ट के android toolbox की, आप उस लिंक को फॉलो करके जो है आई स्काई सॉफ्ट का android toolbox जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। मैं आपको बताता हूं कि कैसे सॉफ्टवेयर का यूज करना है। ओके, तो चलिए सबसे पहले हम लोग कुछ फोटोज वगैरह को डिलीट कर लेते हैं। यहाँ पे हमारी कुछ फोटोज हैं, आप देख सकते हैं। इन फोटोज को मैं डिलीट कर रहा हूँ और उसके बाद जो है हम लोग इसको recover करके देखेंगे। तो चलिए मैंने सेलेक्ट किया और उसके बाद डिलीट। ओके, तो फोटोज जो है वो डिलीट हो गई है। अब अगर इसे हम recover करना चाहते हैं तो सबसे पहले मैं चाहूँगा सेटिंग्स में, और सेटिंग्स में जाने के बाद मैं यहाँ से डेवलपर ऑप्शन में जाऊँगा। अगर डेवलपर ऑप्शन आपने ऑन नहीं किया हुआ है तो आप अबाउट डिवाइस में जाइए, सॉफ्टवेयर इन्फो, और यहाँ पे जो बिल्ड नंबर है उसके ऊपर आप चार से पाँच मरतबा टैप कीजिए, आपका जो डेवलपर ऑप्शन है वो ऑन हो जाएगा। इसके अंदर जाने के बाद जो है आप यूएसबी डिबगिंग जो है उसे आप इनेबल कर दीजिए। सबसे पहला काम आपको ये करना है। एंड then अब चलिए हम लोग चलते हैं अपने पीसी के अंदर। ओके, तो अगर आप डिस्क्रिप्शन के लिंक को फॉलो करके आते हैं तो आप इस वेबसाइट के ऊपर आ जाएंगे, iSkysoft Toolbox, और यहां से आपको इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करना है। नीचे अगर आप आते हैं तो इसके फीचर्स के बारे में आपको जो है काफ़ी सारी डिटेल्स मिल जाएंगी, कौन सा डिवाइस सपोर्ट करता है, क्या-क्या यहाँ पे आप कर सकते हैं। तो आपको सिंपली जो है वो डाउनलोड करना है। मैंने ऑलरेडी इसे डाउनलोड और इंस्टॉल किया हुआ है, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कैसे इस सॉफ्टवेयर का यूज करना है। ये है iSkysoft Toolbox for Android, ये एक्चुअली iPhone के लिए भी आता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बहुत सारे जो है वो इंटरेस्टिंग ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, जैसे कि data recovery, data backup, lock screen removal, उसके बाद रूट कर सकते हैं, मिरर कर सकते हैं अपने android स्क्रीन को। उसके बाद जो है अगर आपका फ़ोन डैमेज हो जाता है, लाइक ब्लैक स्क्रीन आ रहा है या फिर टूट जाता है, तो ऐसी सिचुएशन में जो है आप डाटा वगैरह भी recover कर सकते हैं। वैसे ही सिम अनलॉक कर सकते हैं, डेटा वगैरह जो है वो इरेज कर सकते हैं, और भी बहुत सारे ऑप्शन हैं। तो हम लोगों को यहाँ पे जो है नॉर्मली data recovery का जो ऑप्शन है उसे यूज करना है तो data recovery में आप जाइए। यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप फोन से data recovery कर सकते हैं या फिर आप जो है एसडी कार्ड से जो है डेटा को recover कर सकते हैं। तो ये दो ऑप्शन जो है वो आपको मिल जाते हैं। तो चलिए हम लोग फोन से data recover करके देख लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे जो है आपको अपना फोन जो है यूएसबी के जरिए जो है वो कनेक्ट करना है। आप अपने mobile में देखते रहिएगा कि यहाँ पे अगर कुछ परमिशन देना हो तो आप परमिशन दे दीजिएगा। जैसे कि यहाँ पे देख रहे हैं एक पॉपअप आ रहा होगा, आपको सिंपली जो है ऑलवेज अलाउ पे मार्क करके और उसके बाद जो है ओके कर देना है और आपका फोन जो है वो कनेक्ट हो जाएगा, तभी आप जो है आगे की प्रोसेस जो है वो कर पाएंगे। ओके, फाइनली फोन जो है वो कनेक्ट हो गया है पूरी तरह से। अब यहाँ पे आपके पास जो है ऑप्शंस आ जाते हैं कि आप किन चीजों को recover करना चाहते हैं। जैसे कि मेरा जो है ये जे सेवन है, यहाँ पे मैं इसे अनमार्क कर देता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं कॉन्टेक्ट है, मैसेज है, कॉल हिस्ट्री है, व्हाट्सएप मैसेज है, गैलरी है, ऑडियो है, वीडियोस है, डॉक्यूमेंट्स है। तो मैं फॉर एग्जांपल सिर्फ और सिर्फ गैलरी चूज करता हूँ और उसके बाद आप मल्टीपल चूज कर सकते हैं, आप ऑल सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे गैलरी चूज करके और उसके बाद नेक्स्ट। अब यहाँ पे जो है इस प्रोसेस में थोड़ा सा जो है वो टाइम लग सकता है, तो आप इंतजार कीजिएगा। गेटिंग डिवाइस इंफॉर्मेशन, एनालाइजिंग का जो प्रोसेस है वो हमारा कंप्लीट हो गया है। अब यहाँ पे जो है वो स्कैनिंग का प्रोसेस हो रहा है और इस प्रोसेस में भी आपके डेटा के ऊपर डिपेंड करता है कि कितना टाइम लगेगा। ये हमारा अप्रॉक्स 87% जो है वो हो चुका है। आप यहाँ से इसे जो है वो पॉज भी कर सकते हैं और उसके बाद जो है आप इसे स्टॉप भी कर सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि गैलरी में इसने जो है अभी तक 312 फोटोज recover किए, मतलब उसमें जो है कुछ अच्छी चीजें भी हैं, कुछ फालतू चीजें भी हैं, मतलब आइकॉन्स वगैरह सभी चीजों को recover कर लिया है। तो आप जैसा कि इस एरिया में देख सकते हैं, मैंने जो फोटोज वगैरह डिलीट की थी, मेरा लोगो था, फोटोज था, यहाँ पे डॉग था, तो वो सारी फोटोज जो है वो आ चुकी है। तो मैं यहाँ पे जो है सिंपली इसे स्टॉप कर दूंगा। आप चाहें तो पूरा का पूरा स्कैन कर सकते हैं, क्योंकि मैं आपको सिर्फ यहाँ पे बताना चाह रहा था, तो मैं यहाँ पे इसे स्टॉप कर देता हूँ, स्टॉप। और उसके बाद यहाँ से आप जिस फोटो को भी recover करना चाहते हैं उसको आप सिलेक्ट कीजिए। लाइक ये है, ये था, ये था, मतलब जिसे भी आप recover करना चाहते हो उसे सिलेक्ट कीजिए। और यहाँ पे आप देख सकते हैं recover का ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक कीजिए और यहाँ से लोकेशन आप चूज कीजिए कि कहाँ पे जो है आप सेव करना चाहते हैं। तो डॉक्यूमेंट्स recover और ये हमारा, और ये देख सकते हैं आप कि ये जो है हमारा recover हो गया है। तो बहुत ही सिंपल है। अगर आपकी कोई फोटोज या फिर वीडियोस या फिर कोई और डेटा जो है वो धोखे से डिलीट हो जाता है या फिर कुछ भी ऐसा हो जाता है, तो आप डायरेक्टली इस सॉफ्टवेयर की हेल्प से उसे recover कर सकते हैं। तो काफी सिंपल है, काफी आसान है। तो अगर आप ट्राई करना चाहते हैं तो ट्राई कीजिए, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएंगी। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, लाइक तो जरूर कीजिए। ऐसे ही और भी interesting video updates, tips and tricks के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। खैर चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। खुदा हाफिज, अपना ख्याल रखिएगा।